Hi, I am Sushmita Banerjee. आज मैं आपको बताऊंगी कि आप smoking कैसे क्विट कर सकते हो। टीनेजर्स में ये हैबिट बढ़ती ही जा रही है। बच्चे से लेकर बूढ़े तक सभी इस बुरे आदत की शिकार हो रहे हैं। इस चीज़ को रोकना बहुत इम्पॉर्टेंट है। अगर आप इस video को देख रहे हो तो सारे के सारे पॉइंट्स देखना, ताकि आप अपना भी आदत सुधार सको और दूसरों को भी बता सको। दोस्तों, पिछली बार मैंने मेमोरी पावर बढ़ाने के ऊपर एक video बनाई थी। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी तो अब जाके देख सकते हो। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। Number one, make a list. अब आपको smoking क्यों छोड़नी है ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, आपको ही पता है। दोस्तों, आप एक पेज पे एक लिस्ट बना लो, उसमें एक तरफ लिखो कि आपको smoking से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं और दूसरी तरफ लिखो कि आपको इससे क्या-क्या नुकसान होते हैं। वो देख के आप खुद ही समझ जाओगे कि आपको smoking करनी चाहिए या छोड़नी चाहिए। नंबर टू, रिड्यूस। अगर आप इस आदत को सच में छोड़ना चाहते हो लेकिन आपसे नहीं हो रहा है तो कोई बात नहीं, धीरे धीरे कर लो। अगर आप एक दिन में पाँच बार smoke करते हो तो एक बार करो और कुछ दिनों के बाद दो दिन में एक बार करो, फिर कुछ दिनों के बाद एक हफ्ते में एक बार करो। ऐसे ही करते करते आप smoking करना बिल्कुल छोड़ दो। मुझे विश्वास है कि आप ये कर सकते हो। Number three, avoid meeting your smoker friends. हाँ हाँ, पता है दोस्त बहुत इम्पॉर्टेंट होते हैं, शायद आपके लिए वो आपकी जान है, लेकिन ऐसे दोस्त का क्या फ़ायदा जिससे आपके नुकसान हो। आप तब तक अपने स्मोकर फ्रेंड से दूर रहिए जब तक आपकी आदत ना सुधर जाए, और उन फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा रहिए जो smoking नहीं करते। जैसे कि आपके कुछ फ्रेंड्स आपको smoking करने में मोटिवेट करते हैं, वैसे ही कुछ फ्रेंड्स आपको smoking छोड़ने में भी मदद करेंगे। Number four, find a replacement. पहले आप अपने आप को पूछो कि आप smoking क्यों करते हो और आप जिस भी वजह से smoking करते हो उसके लिए कोई और आदत ढूंढ लो जिससे आपकी फ़ायदा हो। जैसे कि अगर आपको हर वक्त मुंह पे कुछ रखना पसंद है तो चॉकलेट या च्युइंगम चबा लो। स्ट्रेस के लिए smoking करते हो तो योगा कर लो या सर पे मालिश कर लो। और स्टाइल के लिए करते हो तो स्टाइलिश कपड़े पहन लो, उससे आपका गुड इम्प्रेशन भी पड़ेगा।
Number 5, counselling. अगर इतना सब कुछ करने के बाद भी आप इससे नहीं छोड़ पा रहे हो तो आपको ऐसे बहुत सारे सोशल वेलफेयर संस्था मिलेंगे जो आपको इससे छुटकारा पाने में हेल्प करेंगे, या आप डॉक्टर से अपनी काउंसलिंग भी करवा सकते हो। तो दोस्तों, ये थी मेरी 5 पॉइंट्स जो आपको smoking quit करने में मदद करेगी। धूमपान स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, ये पता तो सबको है, लेकिन अब करने की बारी है। अपने बारे में सोचो और स्मार्ट हो जाओ। अब इसे छोड़ने की बारी है। दोस्तों, अगर आपको आज की video अच्छी लगी तो एक लाइक तो बनती है और मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर देना और इस video को शेयर और कमेंट करना मत भूलना। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday को, तब तक के लिए good bye and get rid of smoking.